बिहार में कहने को तो एनडीए की पूर्ण बहुमत की सरकार है, लेकिन सरकार गठन के बाद से ही गठबंधन की गांठ खुलती जा रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के फैसलों पर सरकार के सहयोगी ही सवाल खड़े कर रहे हैं। महामारी के समय में जब बिहार में हालात बिगड़ते जा रहे हैं, तब सभी को एकजुट होकर फैसला लेना चाहिए था, लेकिन सरकार में सभी दलों की राय अलग अलग दिख रही है। कोर्ट की फटकार के बाद लिए गए Lockdown के फैसले पर हम पार्टी के बाद अब BJP के निशाने पर नीतीश कुमार आ गए हैं।
बिहार में महामारी के बढ़ते प्रभाव को ध्यान में रखते हुए नीतीश सरकार ने 15 मई तक Lockdown लगाने का ऐलान किया। हाईकोर्ट की फटकार के बाद सीएम नीतीश ने क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के साथ की गई बैठक में फैसला लिया। हालांकि इस फैसले के बावजूद पटना हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को फटकार लगाई और स्वास्थ्य सेवा सेना को सौंप देने की नसीहत दे डाली। सूबे में Lockdown के ऐलान के बाद Bihar NDA में तकरार नजर आई। बिहार BJP के अध्यक्ष संजय जायसवाल ने Facebook पोस्ट लिखकर सहयोगी पार्टी JDU के नेताओं पर तंज कसा। संजय जायसवाल ने बिना किसी का नाम लिए कहा, मेरा नाम लेकर राजनीतिक बयानबाजी करने वाले नेताओं से भी उम्मीद है कि उन्हें जमीनी हकीकत समझ में आ रही होगी। दरअसल जब नीतीश सरकार ने राज्य में नाइट कर्फ्यू का ऐलान किया था, तब संजय जायसवाल ने सरकार के फैसले पर सवाल उठाए थे। उस वक्त JDU एमएलसी Upendra Kushwaha ने उन्हें राजनीतिक बयानबाजी न करने की नसीहत दी थी। इसके साथ ही नीतीश कुमार के मंत्री संजय झा और सांसद लल्लन सिंह ने भी संजय जायसवाल पर बिना नाम लिए निशाना साधा था। ऐसे में संजय जायसवाल ने अब JDU के सभी नेताओं को निशाने पर लिया है। संजय जायसवाल ने कहा, भारतीय जनता पार्टी के सभी जनप्रतिनिधियों से आग्रह है वो अपने क्षेत्र में रहें और अस्पतालों की चिंता करें, जनता को भी मास्क दें और दो गज की दूरी के लिए जागृत करें। मेरा नाम लेकर राजनीतिक बयानबाजी करने वाले नेताओं से भी उम्मीद है कि उन्हें ज़मीनी हकीकत समझ में आ रही होगी। db live ki report.